वित्त मंत्री अरुण जेटली का कहना है कि वित्वश 2019 का वित्य घाटा तै किये गए लक्ष तक ही पहुचेगा हलाकि इस साल के पहले चार महिनों में टैक्स कलेक्शन में भारी गिरावट आई है टैक्स कलेक्शन में बढ़ुतरी करने के सरकार के कई प्रयावसों के बावजूद वित्वश 2019 के पहले चार महिनों में कलेक्शन में बड़ी गिरावट आई है CAG रिपोर्ट्स के अनुसार एप्रिल से जुलाई के बीच टैक्स कलेक्शन में सिर्फ 11.7 फीजदी की ग्रोथ देखी गई जबकि पूरे साल का लक्ष्य 16.6 फीजदी है जो मौजूदा वित्वर्श के मुकाबले काफी ज्यादा है इस दोरान कॉर्परेट टैक्स की ग्रोथ भी काफी धीमी रही एप्रिल से जुलाई 2018 के बीच कॉर्परेट टैक्स कलेक्शन की ग्रोथ पिछले साल के मुकाबले सिर्फ 0.6 फीजदी रही है जबकि साल भर का लक्ष दस दशनलो दो फीजदी है इंकम टैक्स कलेक्शन की ग्रोथ भी एप्रिल से जुलाई के बीच वित्वर्श 2017 में 18 दशनलो आट फीजदी थी जो वित्वर्श 2018 में इसी दोरान 48 दशनलो आट फीजदी रही पर अब गिरकर 11 दशनलो तीन फीजदी पर आगई है जीजदी कलेक्शन भी अगस्ट से जुलाई के मुकाबले 96,480 करोर रुपए से घट कर 93,960 करोर रुपए पर आगया है कि टैक्स कलेक्शन में गिरावट के पीछे वित्वर्श 2018 की चौती तिमाही में भारतिये कंपनियों को हुआ भारी नुकसान है और दूसरा एहम कारण एप्रिल से मई के महिनों में भारी टैक्स रिफंट भी है बहराल कारण जो भी हो टैक्स कलेक्शन में इतनी गिरावट के बावजूद वित्वमंद्री अरुन जेटली वित्ये घाटे को 3.03 के लक्षे तक समेटने को लेकर काफी सकारात्मक है जो फिलहाल मुश्किल लगता है समराच शर्मा, गो न्यूज